शीमद हो में रेमेडी इसमें आपका सॉड़त है और हम आपको बताएंगे पर्पोस करते वक्त किसी भी लड़की को आपको पांच बाते अगर आप ध्यान में रखेंगे बहुत आसानी से आपको लड़की की हाम मिल जाएगी वो क्या-क्या बाते हैं हम वही आपको बताने बताने जा रहे हैं अब ही वेलेंटाइन डे नस्दीक आ रहा है वेलेंटाइन वीक की शुरुआत हो चुकी है पर्पोस दे का मतलब है प्यार का इजार करने का बात कहने का देने इस दिन लोग अपने प्रीमी को प्रपोस करते हैं और हमेशा शाहत रहने की इजाधत या लड़के हलकी सी गलती को लेकर मना कर देते हैं जैसे हर किसी जगह आप दिल की बात नहीं करें कभी कबार आप दिमाग से काम नहीं लेते हैं और लड़की को कहीं भी प्रबोस कर देते हैं जिसे लड़की को बड़ा अजीब सा फिरोता है या वो आपको या आपकी feeling को समझ नहीं पाती है इसलिए propose करने से पहले कुछ तयारी करें और खास जगह पर जाकर उसे propose करें इससे आपको हां मिलने के जो चांस है वो बढ़ जाते है अपने look का ध्यान रखें जब आपको कोई देखता है तो पहरी नजर में आपके look को देखता है और से देखकर ही दिमाग में एक image बनता है या वो एक image बना लेता है इसलिए जब किसी को propose करने चाहें तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके फ्रेमी को वो look पसंदाना चाहिए इससे आपकी हाँ मिलने के कारण और बढ़ जाते है उसके बार जिसको आप propose करने जा रहे है उसके बारे में जानकर ही रखें जब किसी लड़की को propose करने का मन बना रहे हैं या लड़की लड़का को propose करने का मन बना रहे है तो उसके बारे में सब कुछ जान ले उसके बाद ही कोई कोई कड़ों उठाए कभी ऐसा हो कि आप उसे प्रपोस कर दें और फुलिस बुला कर आपकी शिकायत कर दे और घर पर किसी सी शिकायत करने के लिए आ जाए तो आपके लिए तो खासी दिक्त कड़ी हो जाएगी इसलिए पर लड़की के बैवार के बारे में जान ले तो आपके लिए बैटर रहा अभी पहले दिन ही प्रपोस होने के जुरूद नहीं आप मिले और पहले दिन प्रपोस कर दिया कई लोग किसी लड़की या लड़के से जस्ते मिलते हैं उस दिन प्रपोस कर दिते हैं जिससे उनको ना ही मिलती है इसलिए जब भी लड़की को प्रपोस करें तो ख्यान रखें कि हर किसी लड़की से बात ना करें और पहले कुछ दिन उससे ऐसी ही बात करें और बाद में अपना प्रपोदर लेकर चाहिए आखरी चीज़ है वक्त दे जब भी आप किसी लड़की को प्रपोज करें तो उसे सोचने का वक्त दे उसे तुरंट हा या ना का जवाब नहीं मागें साथ ही बाद में उन्हें इंप्रेस करने की कोशिश आप दारी रखें वहीं गर अपको ना मिले तो परिशान ना हो और अपनी गल्ती को सुधारने की कोशिश ना करें तो धन्यवाद आप हमारे एचन पे सबस्क्राइब करें और अपनी कमेंड़ बीचिए धन्यवाद